नमस्कार दोस्तों, India Strikes चैनल पर आपका स्वागत है। कल रात को फिलीपींस में बहुत ही भयानक परिस्थितियां तकरीबन साढ़े दस के करीब खड़ी हो गई थी, जिसके दरमियान rectar scale पर तकरीबन साढ़े सात के magnitude का earthquake साउथ फिलीपींस में रिकॉर्ड किया गया था। इसके पश्चात कई सारे पावरफुल aftershocks आए थे, जिसमें से एक आफ्टरशॉक की जो तीव्रता थी वो तकरीबन साढ़े छह rectar scale पर थी। इसको यूरोपियन Mediterrenian Seismological Centre ने रिकॉर्ड किया था। अभी तक जो बताया जा रहा है उसके हिसाब से तकरीबन 600 aftershocks आ चुके हैं और संडे मॉर्निंग यानी कि आज सुबह अभी तक वहां पर कॉन्स्टेंटली aftershocks महसूस किए जा रहे हैं। इसके चलते सुरिगाओ डेल सोर और दवाओ ओरिएंटल प्रोविंसेस से कई सारे लोगों को higher grounds की तरफ तुरंत ही इवैक्यूएट करवाया गया था। अफसोस की बात यह है कि इस भूकंप के चलते एक महिला की मौत हो गई है, जिसके ऊपर दीवार गिर गई थी। इसके पश्चात Tsunami Alert भी डिक्लेयर कर दिया गया था, जिसमें ये बताया जा रहा था कि जापान का जो वेस्टर्न कोस्टल रीजन है वहां पर तीन मीटर तक के वेव्स आ सकते हैं। अभी तक वो वेव्स वहां पर या तो पहुंची नहीं या फिर वो तीव्रता कम हो गई है, जिसके चलते जापान में परिस्थितियां सामान्य है। साउथ फिलीपींस में भी लोग धीरे धीरे वापस घर आना चालू कर रहे हैं, लेकिन ये जो फिलीपींस का एरिया है उसको रिंग ऑफ फायर्स कहा जाता है। ये पैसिफिक ओशन का एक ऐसा रीजन है जहां पर कई सारे वॉल्केनोज की श्रृंखला है और ये सिस्मोलॉजिकली भी काफ़ी ही एक्टिव है, जिसके चलते यहाँ पर बार बार अर्थक्वेक्स, भूकंप आते रहते हैं। आशा रखते हैं परिस्थितियां जल्द ही सामान्य होंगी साउथ फिलीपींस के लोगों के लिए और Tsunami Alert जो दिया गया है जापान में लोगों के लिए वो भी जापान के वेस्टर्न रीजन में पहुंचने से पहले शांत हो जाएगा। जैसे जैसे अपडेट्स आती हैं हम आपके साथ शेयर करेंगे। अगर आपका कोई भी रिलेटिव वहां पर है, कोई भी दोस्त वहां पर है, तो उनसे तुरंत संपर्क बनाएं ताकि जो भी परिस्थितियां डेवलप हो रही हैं उनके बारे में आप सचेत रह सकें और उनको भी आगाह कर सकें। भारत के लिए अभी इसमें कोई भी खतरा नहीं है, क्योंकि बहुत सारे द्वीपों के श्रृंखला है भारत और साउथ फिलीपींस के बीच में, जिसके चलते चाहे वो earthquake हो या tsunami हो उसकी असर काफ़ी ही मंद हो जाएगी। इसी के चलते भारत के साउथ ईस्टर्न कोस्टल रीजन में अभी तक कोई भी अलर्ट जारी नहीं किया गया है। जो अपडेट्स आएंगी हम आपके साथ शेयर करेंगे, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें। Jay Hind.